हर ख़बर पर आपकी नजर बेताब समचार सवापति महोदय या देश बसुदेव कुटुम बकम का है सर्व धर्व संभाव का है और सार्भो मिक्ता का एक नई सर्गी की दर्सन है सीब की वो पंक्ती आत्म मोक्षार्थम जगत हिताचो संपुर्ण बिश्ट का और बानव का कल्यान और खुद के मोक्ष की कलपना हमारे अराध्य गुरु सीब ने इसी पंक्ती से अपने जीमां धर्सन की सुरुबात की थी और यह जो देश है ना यह अध्यात्मिक्ता पर है यह कंप्लिट किसी धर्म या किसी मजभ पर अधारी देश नहीं है यह मानविय मुल्यों के लिए जाना जाता है संत की एधी बात करूँगा तो राम क्रिस्न परभंस विवे कानंद कबीर बालमिकी संत रविदास हम संत उसको कहेंगे मैं सभापती मोहदै सुरू करूँगा जाती जनगर्ना से हमारी सरकार जब थी तो उन्होंने जाती जनगर्ना का निरने लिया और बिहार में जब जाती जनगर्ना की सुरुवात हुई ललन बाबु नहीं है अभी नहीं तो मैं उनको सुनाता तो उनमें जो सर्वे आया 98% लोगों के पास लैप्टॉप और कम्प्यूटर नहीं है 96% लोगों के पास भैकिल नहीं है और जो भैकिल है वो यवाई पर है जो भी भैकिल है लगबग 86.2% लोगों के पास एक विगा से नीचे जमीन है कटे में है धूर में है 9.2% लोग है जिसके पास कुछ भी जमीन नहीं है लगबग 78.7% लोग है जिनके पास फूस का घर है तीन का घर है धीत का घर है उसके पास पक्का मकान नहीं है ना रोजगार है ना नोकडी है ना खेत है मजदूरी 280 रुपया है और वो अभी 20 दिन से जादे नहीं करोना के समय मनमोहन सिंग जी के द्वारा लाए हुए जो मजदूरी एक्ट था उसको खत्म करके मजदूर के ताकत को कमजोर किया गया चार सा रुपिया प्रतेक दिन बहस पहले भी हो चुकी थी कि मंड़ेगा छोड़ दीजिये मंड़ेगा का तो बजट घटा दी गई मेरा सवाल सीधा था कि प्रधान मंत्री जी आपके SSV हैं वर्ड इनको भोलो करते हैं तो फिर कॉंग्रेस चलीशा और नेहरू इंदरा और राहुल चलीशा बंद करिये न और अपने प्रति इमांदार बनिये न मेरा आपको प्रधान मंत्री जी और बीजेपी को राम पर भरोसा नहीं रहा उनको बीजेपी वाले को प्रधान मंत्री जी पर भरोसा नहीं रहा इन लोगों ने गटबंधन की राजदिती की और जब गटबंधन के राजदिती पर भी भरोसा नहीं रहा तो प्रधान मंत् पूरे चुनों में एक बार भी हिंदुस्तान के संभीधान की हिंदुस्तान के गरीबों की वॉर्ड के सबसे ज़्यादे गरीब देश पौर के पिता इंकम छे हजार उपिया उससे ज़्यादे हिंदुस्तान में लगभग 87% लोगों का जो आय अफवे है वो है पौर के पिता छोह जार और लगभग जो महगाई का कारण है उसमें दलित आदिवासी अत्यंत पिछरा जो समाज के सबसे कमज़ तबके के लोग हैं उसमें मैं आपको बता दूँ कि उनके ठाली में 160 रुप्या वाला दाल नहीं है 120 रुप्या वाली सबजी नहीं है प्रधान मंत्री जी एदि इतने सा सक्त हैं तो मैं यह जरूर जानना चाहूगा कि कि 84 करोर लोगों को 5 किलो अरवा चावल आज भी टेक्स के पैसे से क्यों देना पड़ता है मैं कि सर मैं जब बोले अब कि साथ आट मिनट छे बार के मेरा रिक्वेस्ट है मैं उस पर कहना चाहूँगा मेरा रिक्वेस्ट है जाती जंगन्ना पूरे देश में डवल इंजन की सरकार है यदि आप OBC से डफलत मत करिये डलीतों से आप दूर मत होए मैं मेरा रिक्वेस्ट है बिहार का विसेश राज किसी भी परस्तिती में जो आपने पहली बार गांदी मैदान में कही थी और आरा की सभा में कही थी कि हम विहार को अपना बनाएंगे अप मेरा है और विहार को हर परस्ति में बिसेस राज का दर्जा देंगे और बिसेस पैकेज देंगे मितला कोजी सिमानचल और मगट को हाइट डेम के लिए वहां के मक्का और मकान पर अधारी किसान के लिए उस इलाके से बार की मुक्ति के लिए उस इलाके के इंफरास्ट्रेक्टर के लिए लेकिन अब ही तक उस पर कोई चर्चा नहीं हुई, आंगर बारी, आंगर बारी की बहनों की स्थिति आप देखिए, आप ममता की स्थिति देखिए, तीके जी आप का हुए, पॉइंट पर तो बोल रहा हूं मैं, हमको तीन मिला दीजे सर, ममता, आसा, मैं वही कह रहा हूं सर, रोसया, सर, पॉ के क्या फाइदा होगा, सर, मेरा रिक्वेस्ट क्या है, मेरा रिक्वेस्ट है, आपका रिक्वेस्ट बताईए, कि बिहार में, जो मैं आंगन बारी की किसकी बात कर रहा हूं, सर, एक भी जगह, डलीत और आदिवासी के में OTF नहीं है, आप चलके जाज कर लीजिए, जलनल योजना लगबग बरबाद हो चुका है, सर, एस्मार्ट सर, मैं कर्पूर्ट बहुत तो रहा हूं, एस्मार्ट मीटर बिजली, सर, दो मिनट घरी देख लिए, सर, दो मिनट घरी देख लिए, सर, वन नेशन, वन एजुकेशन, वन नेशन, वन हैल्थ, एन वन नेशन, वन अवार दो हो या, सर सहरा इडिया के जो वरकर, सहरा इडिया के जो घ्राहक, सर उसका thank you Mr. Premi Chandran thank you Mr. Chairman sir for offloading me this opportunity to take part in the discussion